नमस्कार दाशकों आप सभी का हमारे चनल में बहुत-बहुत स्वागत है पूर्णिमा का दिन बहुत ही खास होता है माहा में आखरी दिन पूर्णिमा आती है और साल में बारह पूर्णिमा आती है पूर्णिमा के दिन चन्दर पून कलाओं से परिपून होता है वैसे तो हर पेड किसी ना किसी कारण से उपयोगी होता ही है लेकिन पीपल का पेड हर माइने में लाबकारी होता है इसे लगाने से कई अच्छे पईिणाम भी मिलते हैं पीपल के पेड में 33 कोटी देवी देताओं का वास होता है वही शनिवार को पढ़ने वाली पूर्णीमा को पीपल के पेड़ पर यदि आप कुछ उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन में आ रही समस्याओं का समाधान मिल जाता है आपकी मनवानचित इक्षा भी पूरी हो सकती है पीपल से जहां जीवन रक्षत औसदी बनती है वही इसमें भगवान विश्नु का भी वास होता है स्री हरी विश्नु माता लक्ष्मी और परम पूज स्री विश्नु भगवान के साथ साथ भगवान शिव का भी इसमें वास ह होता है पीपल के पेड की क्या महिमा हैं ये तो आप सभी जानते हैं हमें इसको वर्णित करने में जराबी देरी नहीं लगेगी लेकिन आपको कई उपाय ऐसे हैं जो पता नहीं है लेकिन हम आज इन उपायों में से एक उपाय आप cả बता रहे हैं जो खास कर पूर्णिमा के दिन ही किया जाता है अनिवार को पढ़ने वाली पूर्णिमा जो सुकलपक्ष की पूर्णिमा तिथी होती है पीपल पूर्णिमा मनाई जाती है इस दिन पीपल के पोधे और विशेश करके पीपल की जड़ की पूजा की जाती है पी इस दिन आप सुक समरद्धी की कामना करके अपने कुल देवी देवताओं का नाम ले करके शाम के वक्त पीपल के वरक्ष के नीचे एक चौमुकी दीपक जरूर जलाएं। चौमुके नहीं तो लंबी बादी का घी का दीपक अवश्य जलाना चाहिए। यह बताया गया है हमारे शिव महापुरान और वैद पुरानों में भी पीपल के वरक्ष में हमारे 33 कोटी देवताओं के साथ साथ पित्र भी शामिल होते हैं। आपके घर में कोई भी दरीदता वास नहीं कर सकती। आपके घर में सुक शान्ती तुरंत ही मिलेगी। दीपक जलाते हैं तो शनी देव के साथ साथ हनुमान जी भी आपसे प्रसन होते हैं। शनी देव का दिन होता है शनी वार और शनी की पूनिमा आपको बहुत अत्यधिक फल दे जाएगी। यदि आप यह उपाय शनी वार की पूनिमा के दिन करते हैं तो आपको अधिक और कुछ नहीं करना पड़ेगा। अब पर 33 कोटी देवी देवताओं का सदा आश्रिवाद बना रहेगा। आपकी मनवानचित इक्षा पूरी होगी। दर्शकों लक्षमी प्राप्ति के लिए आप यह उपाय अवश्य करें। मनवानचित पूरी इक्षा करने के लिए आप यह उपाए अवश्य करें। हमारे चैनल से जुड़िएगा। अधिक से अधिक इस वीडियो को भी शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्या मिलते हैं अगले वीडियो। स्री शिवाई नमस्तु भेहम दर्शकों और भी उपाएं हैं जो पूर्णिमा से रिलेटेट हमने डाले हुएं उन्हें भी अवश्य देखिएगा।